गाड़ी लगजरी है उसके बाव यूद भी इसकी जो माईलेज है 30 प्लस है अच्छा एसी ओन या फैसे तो सियाज का सबसे बड़ा बूट है होंडा सीटी और वर्ना के कमपैरिजन में अच्छा आप क्या रिकमेंड करेंगे कोई अगर मालो सियाज गाड़ी लेना चाहरा रही और उसमें लगवाने की सोच रहे तो आपके क्या वर्टिंग रहेगा है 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 हाई गाइस गूद मॉर्निंग और वेल्कम बैक तो दे चैनल गाइस तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूं सियाज मैंने फर्स टाइम देखिए हैं सियाज के अंदर लगी होई और बात करें गाड़ी की तो सर की गाड़ी है है क्या से था आप अच्छा तो मैं आप से कुछ चीज़े जानना चाहूंगा क्योंकि इस गाड़ी में अपने सी अंग लगवा रखिया तो काफी कस्टमर्स हैं काफी सब्सक्राइबर्स हैं जो मतलब सियाज के बारे में जाना चाहत जनुरी में लिए जनुरी 2021 में लिए और गाड़ी कौन सा मोटल लए यह पंदरा मोटल है और आपने 2021 की जनुरी में लिए है बना पांचे वैसे गाड़ी की कंडिशन को देखते भाई मैं सब्ताओं तो इतना लगता नहीं पांचे साल पुरानी गाड़ी लगती है अब जो तो नए वाड़ी गाड़ी आई है उसमें ग्रिल हो गई है इस में जैसे चार स्लाइब ग्रील की अब उसके अंदर डोट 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 आगी है और खोड़ी सी और सूंदर लगती है यह यहां सी कुछ लोग है कॉंड़ा स्टी और वर्ना से कॉम्पेट करती है गाड़ी स् अब जो में चीज है सर मैं हो जाना जाओंगा कि इसकी परफोर्मेंस और इसकी माइलेज वैसे तो काफी लंबी गाड़ी है यह सबसे लंबी गाड़ी आती है मतलब मिड्साइट सबसे अगर मैं बात करो अगर इसके अधर के बात करते थाकि थोड़ी शी आवाज अच्छे से आपकी मैं कैप्चर कर पाऊं इसका कुछ एंटिरियर है इसका काफी रिच का भी लगता वाइस गाड़ी के अंदर बैठके यह नहीं लगता कोई चोटी मोटी गाड़ी में बैठे हैं बिल्कुल बेज और ब्लैक कलर का जो कॉम्बिनेशन बहुत सुन्दर लगता है तो से हम बात थे परफोर्मेंस पे और माइलेज पे परफोर्मेंस तो इसकी सुनके ना लोग हरान हो जते हैं अच्छा हाँ को वेट के हिसाब से गाड़ी लगजरी है उसके बावयूद भी इसकी जो माइलेज है 30 प्लस है 30 प्लस है बिल्कुल बिल्कुल बैसे 90 पे चलाएंगे 90 पे चलाओंगे तो इसकी ए बटन को पुछ नहीं दिया अच्छा मतलब बटन इसका ओन ही रहता है हाँ ठीक है तो मतलब परफोर्मेंस वैसे जैसे आप पेट्रोल में चलाई हुई है आपने तो या फिर लेते ही सेंजी में लगवा दी ते ही मैंने दिली से लीती काड़ी है अच्छा अपने मितर थे अच्छा और जैसे आप पेट्रोल में चलाते हैं और फिर उसके बाद सी एंजी में स्विच करते हैं तो आपको कितना डिफरेंस मिलता है पीकप में मैं कुछ नहीं आपको मैसूस ही नहीं होता मतलब बिल्कुल एक नंबर की परफोर्मेंस चल रहे हैं इतना पैसे हमारी इतने बचा रहे हैं तो इसमें कोई फरक भी पड़ता ठीक है और अब होगी परफोर्मेंस की बात भी हो गई दोस्तों और यह अपनी माइलेज की भी बात हो गई है हम गाड़ी को थोड़ा आगे मूव करते हैं एक्चुली हम से अजी बरवाने एक्चुली मेरी गाड़ी इसी गाड़ी के पिछे है तो से अजी परवाने ही मैं आयो हो यहां पर अब मैं इसको आपको बूट दिखाना चाहूंगा इसका कि मतलब कितना स्पेस मेरे को बड़ी ही अच्छी फिटमेंट लगी बूट की एक गत्ता सा लगा के मैं चाहूंगा सर एक बार आप बूट पॉली प्लीज इसका बूट अगर मैं आपको दिखा हूं वैसे तो यहाज का सबसे बड़ा बूट है होंड़ा स्वेटी और वर्ना के कंपैरिजन में इतना बड़ा बूट है यहां पर शिलेंडर लगा गया कितने किलो का स्लेंडर लगा है चाहँए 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 इसके अंदर आती है नोर्मली तो भी 30 के आसपस जो माईलेज आपने प्लाइज तिन सो किलोमेटर जाती है इस जैसी गाड़ी पतलब इतनी लगजरी गाड़ी एक बार फूल करवाने के बाद एक सिलेंडर के अंदर आपकी 300 किलोमेटर जाती है एसी के साथ तो इससे बढ इसे बढ़े आप आप अब जो वेगे नार आ रहे है कंपनी पिटिट सी आंजे के साथ है उसकी माईलेज में तीच बातीस तेटिस के आसपस बताते है और एसी ओन करने के बाद तो उसकी इतनी माईलेज नहीं है इसका इंजिन को पर दिपेंट करता है अच्छा जो इसका लगजरी गाड़ी है तो यह है और आपने कितने की ली थी यह गाड़ी यह मैंने ली थी ती 5,15,000 पे ली थी आपने और 33,000 पे आपने इसकी किट पे लगाए हैं मतलब 5,500,000 पे में आपकी लगजरी गाड़ी और कम रेट में चल रही है इससे बढ़ी आप क्या रिकमेंड करेंगे कोई अगर मालों सियाएज गाड़ी लेना चाहरा नहीं और उसमें लगवाने की सोच रहा है तो आपके क्या वर्डिंग रहेगी इसके लिए तो इसमें औ अगली सेट पर और अपने कोड़िंग सेट कर लेजी सेट को इसे आप कमफटेबली बैठ सेगे अब बिल्गुल कमफटेबली बैठे हैं अब मैं आपको पिछली सीट पर बैठ के दिखाता हूं तो दोस्तों यह ऐसे नहीं लगगा कि आप गाड़ें बैठे हैं आप घर पर किसी सोफी बेठे हो इतना ज्यादा स्पेस है दोस्तों देख सब्सक्राइब इतना ज्यादा स्पेस है और लगजरी के टच के अडिशन के साथ आपको में बता दो कि यहां पे आपको रेर एसी वैंट मिल जाते जो की पीछे की साइड केबिन को कूल करने में काफी है करते हैं और थंडी आरिये वाइस में से भी बहुत बढ़िया यहां पर आपको आम रेस्ट भी मिला हुआ है म्यूजिक सिस्टम में इंस्टोल है और 1.5 लीटर का इंजन आता है फिलाल जो नहीं गाड़ी आती इसके अंदर मुझे नहीं पताब 1.3 वाला इंजन है या फि अधिया वीडियो वैसे मैंने एक वीडियो और बना रखे कि 6 लाग के बजट में अगर आपको नई गाड़ी लेनी है वो अगर आपको वीडियो देखनी है तो उपर आई बटन में आ रहा हूँ या फिर इस वीडियो के एंड में भी आपको दिख जाएगी अगर आप दे झाल